हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, नए कानूनों पर लगातार मैं आपके लिए वीडियो ला रहा हूं। जैसे कि मैंने अपने पहले वीडियो में आपसे कमिटमेंट किया था कि भाई मैं हर पहलू पे इसके वीडियो लाता रहूँगा। अब वैसे भी देखिए दोस्तों, कोई एक चीज़ आती है ना, उसके कई सारे पहलू, कई सारे एंगल, कई सारे पर्सपेक्टिव होते हैं। हर पर्सपेक्टिव से चीज़ को देखना बहुत ही ज़रूरी है। सेकेंडली, हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक अच्छा होता है, एक बुरा होता है। अब दोस्तों, जो नए कानून आ रहे हैं इसमें भी बिल्कुल ऐसा ही है कि भाई नए कानूनों से हमने आपको बताया कि आपके केसेस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, टाइमलाइन छोटी हो जाएंगी, ट्रायल छोटा हो जाएगा, आपको फ़ायदा मिलेगा। अब क्या कुछ ऐसा भी है कि इससे हमें कुछ नुकसान हो रहे हैं? एक्चुअली मैं कल किसी से डिस्कशन कर रहा था, उस डिस्कशन में ये बात बीच में आई, तो वो ही उसी बात के आधार पर मद्देनज़र मैं आपके लिए वीडियो ला रहा हूँ। देखिए दोस्तों, आप लोगों का ये कहना होता है अधिकतर कि सर जो 498 है कि हमारे ऊपर एफआईआर हुई, इस एफआईआर का सारा का सारा कंटेंट झूठा है, लेकिन मामला आपराधिक है। धाराएं ऐसी हैं जिसमें कुछ मामलों में 3 साल तक की सज़ा और कुछ धाराएं ऐसी भी लगी हुई होती हैं जिनमें 7 साल तक की सज़ा होती है। अब अगर झूठा मामला होता है तो एंड में क्या होता है, एक्विटल हो जाता है, यानी आदमी छूट जाता है, बरी हो जाता है। अधिकतर यही होता है। और आज के समय पे क्या हो रहा है, 10-10 साल ट्रायल में लगते हैं, तो इतना कोई वेट नहीं करता, ना तो हस्बैंड साइड ना वाइफ साइड। और क्या होता है, मीन वाइल ही कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, जजमेंट तक मामले मैक्सिमम पहुंचते ही नहीं। अब बात करें कि क्या सारे ही मामलों में एक्विटल हो जाता है? भैया ऐसे बहुत सारे मामले हैं 498A के जहां लड़के का कहना होता है सर ये पूरी झूठी एफआईआर है, लेकिन उसके बावजूद भी उसे सज़ा पड़ गई। ऐसा ही एक जजमेंट पर मैंने अपने चैनल पर एक वीडियो भी बनाया था कुछ समय पहले, उसमें मैंने बताया था कि भाई एक लड़का है, बहुत अच्छी प्रोफाइल पे है और उसका कहना है कि सर इस एफआईआर की एक एक लाइन झूठी है, लेकिन उसके बावजूद उसे सज़ा पड़ गई। यानी कई बार ऐसा भी होता है कि जो डिसीजन होते हैं वो गलत हो जाते हैं, यानी कि चीज़ें इस तरह से कोर्ट ने देखी और दोषी मान लिया, सज़ा हो गई। अब दोस्तों आज के सिनेरियो में तो यह है कि 10 साल 12 साल लगेगी अगर सज़ा होंगे भी तो, और उतने टाइम में आपका कॉम्प्रोमाइज़ हो ही जाता है। लेकिन जब ये सिनेरियो ये हो जाएगा कि 3 साल के अंदर मामला निपटना है, तो आप लोगों में से अधिकतर लोग जानते हैं कि मैट्रिमोनियल में 3 साल का तो पता भी नहीं चलता कहाँ गए, है ना। अधिकतर आप लोगों का यही एक्सपीरियंस होगा, केस पढ़ते हैं, समनिंग वमनिंग, इसी सब में 3 साल निकल जाते हैं। तो ये इतना शॉर्ट पीरियड है कि अगर 3 साल में 498 और आपराधिक मामलों का जजमेंट होने लगा और गलती से भी इसमें अगर हस्बैंड को सज़ा पड़ गई या हस्बैंड के किसी परिवार वाले को सज़ा पड़ गई, तो दोस्तों लड़की वालों को कॉन्फिडेंस तो बहुत ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा, भले ही वो मामला झूठा हो। तो ऐसे में ये एक नुकसानदायक पहलू भी है। तो वो क्लाइंट ही हैं, मेरे से बात कर रहे थे, तो उनसे जब मेरी बात हो रही थी तो बता रहे थे सर ये तो दुधारी तलवार है। तो जब हमने इस पर डिस्कशन किया तो यही समझ में आया कि भाई अगर मामला झूठा है और झूठे मामले का किसी को सज़ा पड़ जाती है और 3 साल के अंदर अंदर, तो 3 साल में तो अधिकतर मामले होते हैं, देखो 3 साल या इससे ऊपर ही चलते हैं, उसके बाद ही कॉम्प्रोमाइज़ होते हैं। तो लड़की वाले तो कभी कॉम्प्रोमाइज़ ही नहीं करेंगे, बोलेंगे बढ़िया जेल करा दी इसको।
तो ऐसे में हस्बैंड की दिक्कत बढ़ भी सकती है। तो बात वही है कि हर चीज़ के दो पहलू हैं। अच्छा पहलू यह है कि जल्दी चीज़ें ख़त्म हो रही हैं, बुरा पहलू यह है कि अगर जजमेंट गलत चला गया, आपके खिलाफ चला गया, तो आप प्रॉब्लम में भी फंस सकते हैं। अभी तो कोई जेल वेल का चक्कर है नहीं, क्योंकि दस दस बारह बारह साल तक ट्रायल चलता रहता है। लेकिन तब तीन साल में जजमेंट अगर होगा तो फिर वहाँ पर एक भय आपके ऊपर होगा कि अगर आपके परिवार के चार लोगों के नाम है, उनमें से अगर किसी को जेल हो जाती है, जजमेंट उनके खिलाफ हो जाता है, तो आप प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। ये एक इसका नेगेटिव पहलू भी है। दोस्तों बाकी सबकी पब्लिक की अपनी अपनी राय होती है। अब मैं देख रहा था कि कई लोग ये कह रहे थे कि सर कुछ नहीं बदलने वाला, सब कुछ वही रहेगा, बस पहले आराम आराम से हैरेसमेंट होता था, अब तेज़ी से होगा। तो अलग अलग ओपिनियन सबकी नए कानूनों पे आ रही है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों तरह की चीज़ें आ रही हैं। और डेली हम पढ़ते भी हैं, देखते भी हैं कि लोग को होगा क्या सोचना है, क्या कहना है। बाकी दोस्तों प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन क्या होता है वो तो आने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि देखो बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो हम लोग कभी सोचते थे कि इंडिया में हो नहीं सकती, लेकिन अभी हो रही हैं। अब जब डिजिटल इंडिया का कॉन्सेप्ट आया था तो हमने कभी अंदाज़ा भी नहीं लगाया होगा कि हम लोग पैसा जेब में रख के नहीं चलेंगे और हम दूसरे शहर घूमने चले जाएंगे। लेकिन आज के समय आप देखो मैक्सिमम ट्रांजेक्शन्स ऑनलाइन हो रही है, सब पेमेंट्स यूपीआई से हो रही है। तो ये चीज़ हमने सोची नहीं थी, लेकिन वो प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट हो गई। डिजिटल इंडिया एक्चुअल में बन चुका है। तो दोस्तों इसीलिए अभी तो हम कानून व्यवस्था को लेके चूँकि हमारा पर्सपेक्टिव ऐसा है कि भाई यहाँ तो बड़ी बुरी व्यवस्था है, लेकिन दोस्तों हो सकता है कि आने वाले टाइम पे ये व्यवस्था सुधर जाए और इम्प्लीमेंट बहुत अच्छा हो। तो कुछ नहीं कह सकते आप अभी ना, कुछ भी हो सकता है। बहुत व्यवस्था ऐसी हैं जो पहले बहुत ख़राब थी, लेकिन आज देखो आप, पहले पासपोर्ट बनाना इतना मुश्किल हुआ करता था, मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत बुरा हाल था जब हम लोगों ने पासपोर्ट बनाया, बहुत साल पहले की बात बता रहा हूँ। आज ऑनलाइन प्रक्रिया है, सिंपली आप अप्लाई करो, अपॉइंटमेंट लो, वहाँ पर जाओ, सारी प्रोसेस बिल्कुल आराम से निपट जाती है, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। तो दोस्तों जो व्यवस्था आज लच्चर है, ज़रूरी नहीं कि हमेशा लच्चर रहे। तो पॉजिटिव रखिए माइंड को अपने। हो सकता है कि इस नए कानूनों के आने के बाद जो तस्वीर है वो पूरे तरीके से ही बदल जाए। तो देखते हैं इसी उम्मीद के साथ कि सब कुछ अच्छा होगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.